नमस्कार दोस्तों, मैं हार्दिक अभिनंदन करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस चैनल इलेक्ट्रॉनिक स्टडी में। आज अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बीटीसी प्रथम सेमेस्टर 2016 के पांचवें प्रश्न पत्र सामाजिक अध्ययन यानी Social Studies प्रश्न पत्र के बारे में। भाग एक से लेकर के चार तक हम अपने जो है पिछले वीडियोस में उनके आंसर्स के बारे में जान चुके हैं। ये पांचवा भाग है। बाकी एक से चार तक के जो वीडियोस की जो लिंक हैं वो आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जो है मैं दे दूंगा, जिससे कि आप सभी उस उस तक जो है अपनी पहुंच बना सकें और उन क्वेश्चंस के आंसर को देख सकें। आंसर्स पर जाने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि एक बार इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे कि इस चैनल पर अपलोड होने वाले प्रत्येक वीडियोज़ तक आपकी पहुंच बनी रहे। तो देखते हैं अपने अब जो आंसर्स हैं। इसमें दिया हुआ थर्टी सेवन जो उत्तर संख्या है, इसमें जो क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन था उसमें पूछा था कि कॉन्टिनेंट्स जो है कितने हैं, उनके बारे में जो है विस्तार से लिखिए, ठीक है, बताना था। तो हम सबसे पहले देखते हैं कि कॉन्टिनेंट्स होता क्या है। तो एक विस्तृत ज़मीन का फैलाव है जो पृथ्वी पर समुद्र से अलग दिखाई देते हैं, ठीक है। अगर मैं रिलीफ स्ट्रक्चर्स की बात करूं, जो उच्चावचीय संरचना है पृथ्वी पर, तो वो दो प्रकार की मेजर जो फर्स्ट ऑर्डर रिलीफ स्ट्रक्चर है तो वो दो प्रकार की है। एक होते हैं कॉन्टिनेंट्स, दूसरा है जो है ओशनिक, ओशनिक जो है वाटर। तो एक महासागरीय जल वाली बात हो गई, दूसरा जो है वो हो गया कॉन्टिनेंट्स, यानी कि जो स्थल वाला भाग है। तो स्थल वाले भाग को ही जो है हम क्या बोलते हैं, कॉन्टिनेंट्स बोलते हैं। तो इसमें हम देखते हैं जो महाद्वीपों की संख्या है वो सात है। एशिया सबसे बड़ा है, उसके बाद अफ्रीका है, फिर है नॉर्थ अमेरिका, देन उसके बाद South America, Antarctica, Europe and जो सबसे छोटा है वो है ऑस्ट्रेलिया। ये है एरिया के हिसाब से। अगर मैं यहीं पे बात करूँ अब कुछ पॉइंट्स के बारे में, तो एशिया महाद्वीप में तो विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, बोलते हैं इसको कि ये सारे धर्मों का जो है की जन्मभूमि है। वहीं अगर इससे कुछ संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में देखें तो पहला है कि ये जो है विश्व के क्षेत्रफल का 29.5% यानी 29.5% जो भाग है वो एशिया के पास में है, यानी एशिया का है। वहीं अगर बात करें तो विश्व के कुल क्षेत्रफल का एक बटे तीन भाग जो है यहाँ पर फैला हुआ है। सबसे बड़ा जो देश है वो चाइना है, सबसे छोटा जो है मालदीव। अगर मैं नदी की बात करूँ सबसे लंबी तो यांगटे क्यांग नदी है। सबसे ऊंचा जो पर्वत शिखर है वो है माउंट एवरेस्ट, 8848 या 8850 मीटर, ठीक है, 8850 मीटर। नेक्स्ट है इसमें सबसे बड़ी जो झील है वो है कैस्पियन सागर। नेक्स्ट देखते हैं इसमें कॉन्टिनेंट अफ्रीका महाद्वीप। तो जो अफ्रीका महाद्वीप है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यहाँ पर लगभग सारी प्राचीनतम एवं नवीनतम संस्कृतियाँ मिल जाती हैं, अगर मैं अफ्रीका कॉन्टिनेंट की बात करूँ तो। अब इसकी कुछ विशेषताएं इसमें देख लेते हैं कि विश्व के क्षेत्रफल के लगभग 20.2% भाग पर जो अफ्रीका महाद्वीप फैला हुआ है। ये पॉइंट याद रखने वाला है कि एक इकलौता यह ऐसा महाद्वीप है जिसमें से विषुवत रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा, यानी कि अब की जो इक्वेटर है, कर्क रेखा जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, जो मकर रेखा यानी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ये इकलौता ऐसा महाद्वीप है जिनसे तीनों रेखाएं होकर गुजरती हैं, ठीक है। अफ्रीका का जो एक बटे तीन भाग वो मरुस्थल है। यहाँ केवल दस प्रतिशत भूमि ही कृषि योग्य है अफ्रीका में। हीरा और सोना उत्पादन में अफ्रीका सबसे आगे है। सबसे बड़ा देश अल्जीरिया, सबसे छोटा माओटी।
अगर सबसे लंबी नदी की बात करें, नील नदी जो मिस्र का उपहार जिसको बोलते हैं, ठीक है। अगला इसमें सबसे ऊंचा पर्वत शिखर तो वो है किलिमंजारो, माउंट किलिमंजारो, इसकी ऊंचाई जो है वो है 5895 मीटर्स, ठीक है। सबसे बड़ी जो झील है वो है विक्टोरिया। देखते हैं अगले महाद्वीप के बारे में, ये है नॉर्थ अमेरिका जो कॉन्टिनेंट है, ये तीसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। नई दुनिया की संज्ञा इस महाद्वीप को दी जाती है। उत्तरी अमेरिका की खोज चौदह सौ बानवे यानी 1492 में क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी। इसके दक्षिणी भाग में अनेक द्वीप हैं जिन्हें पश्चिमी द्वीप समूह या वेस्ट इंडीज के नाम से जाना जाता है। अब मैं बात करूंगा यहाँ पर सदर्न अमेरिका, साउथ अमेरिका महाद्वीप की। तो संसार का चौथा सबसे बड़ा द्वीप है, ये महाद्वीप है। इसके दो तिहाई भाग जो है वो विषुवत रेखा के दक्षिण में उष्ण कटिबंध में फैला हुआ है, ठीक है, यानी जीरो डिग्री के आसपास। दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका, मैक्सिको और वेस्ट इंडीज को मिलाकर जो है देश क्या है वो लैटिन अमेरिका कहलाते हैं। अगला इसमें देखते हैं जो अंटार्कटिका महाद्वीप है, ये पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप है। दक्षिणी गोलार्ध में ये स्थित है। पूर्णतः हिमाच्छादित होने के कारण इसे श्वेत महाद्वीप भी बोलते हैं अंटार्कटिका को, ठीक है। इस महाद्वीप की खोज करने का जो प्रथम प्रयास था वो जेम्स कुक ने किया था, लेकिन जो इसके वास्तविक खोज कर उनका नाम है वेलिंग शॉसन करके, ठीक है। अगला इसमें देखते हैं कि अकेला ऐसा द्वीप है जो अंटार्कटिका है जो पूरी तरह से जो है निर्जन और वीरान है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें यूरोप महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप जो है उत्तरी गोलार्ध का सबसे छोटा महाद्वीप है। यह विश्व का छठा बड़ा महाद्वीप है। अगर बात करें तो, तो प्रायद्वीपों का जो प्रायद्वीप है या यूरेशिया का जो है इसको प्रायद्वीप बोलते हैं। तो यूरोप और एशिया के सम्मिलित भूभाग को क्या बोलते हैं हम लोग, यूरेशिया। नेक्स्ट है इसमें ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज जो है वो जेम्स कुक ने 1770 में की थी। सबसे छोटा महाद्वीप है यह महाद्वीपों में से। वहीं अगर मैं इसकी विशेषताओं की बात करूं कुछ, तो जो मकर वृत्त है इसके मध्य से होकर गुजरता है। एकमात्र ऐसा देश है जो संपूर्ण महाद्वीप पर फैला है, ठीक है। नेक्स्ट इसमें ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि इसके बड़े भूभाग में बहुत कम वर्षा होती है, वर्षण की मात्रा बहुत कम जो है ये गेन करता है, रिसीव करता है। नेक्स्ट है सबसे बड़ा जो देश है ऑस्ट्रेलिया है, सबसे छोटा जो है वो नौरू। नेक्स्ट है सबसे लंबी नदी, उसका नाम है मारे डार्लिंग। नेक्स्ट है सबसे बड़ी झील तो है आयर झील। अगला बात करते हैं हम 38 के आंसर के बारे में। इसमें है हिमालय। पूछा था कि हिमालय की कितनी श्रेणियां हैं, तो सबसे पहले हम इसमें जानते हैं कि जो हिमालय है उसका मतलब क्या है। तो दो शब्दों से मिलकर बना है हिम प्लस आलय, यानी कि इसको हम इसके शाब्दिक अर्थ और इसके विच्छेदन से पता चलता है कि बर्फ का घर, ठीक है। वहीं अगर हम देखें हिमालय जो है एक पर्वत तंत्र है जो भारतीय उपमहाद्वीप को मध्य एशिया और तिब्बत से अलग करता है। हिमालय पर्वत जो है पांच देशों के देशों की सीमाओं से लगता है या सीमाओं से लगता है या उन देशों तक फैला हुआ है। उनके नाम है पाकिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान और चीन। अगर मैं इसकी सीरीज़ की बात करूँ हिमालयन रेंज की, जो है हिमालय रेंजेस कितनी है, तो सबसे पहले जो है वो ट्रांस हिमालय है, ठीक है, उसके परा हिमालय बोलते हैं इसको, ट्रांस हिमालय। उसके बाद है महान हिमालय यानी कि ग्रेटर हिमालय।
दूसरे पे, तीसरे पे मध्य हिमालय हिमाचल जो है, और चौथा जो है वो बाह्य हिमालय है यानी कि शिवालिक हिमालय। तो सबसे पहले हम ट्रांस के बारे में जानते हैं थोड़ा सा कि जो ट्रांस हिमालय है वो ते, टेथिस हिमालय भी बोलते हैं। जैसा कि हमको पता है हिमालय ये टेथिस किस लिए बोलते हैं, उसके पीछे भी एक जो है कहानी है, या कह सकते हैं कि एक जो है कॉन्सेप्ट है। यहाँ पर टेथिस सागर था, हिमालय बनने से पहले यहाँ पर एक सागर था, उसका नाम था टेथिस सागर, तो इसीलिए इसको टेथिस हिमालय भी बोलते हैं। तो हिमालय की सबसे बड़ी और प्राचीन श्रेणी है जो कराकोरम है, लद्दाख, कैलाश रेंज है, ये सारी की सारी जो श्रेणियाँ हैं जो है वो इसी ट्रांस हिमालय में आती हैं। नेक्स्ट है इसमें महान हिमालय, इसे हिमाद्री भी बोलते हैं, हिमालय की सबसे ऊंची श्रेणी है, ठीक है। हिमालय की जो सर्वोच्च चोटियाँ हैं जैसे मकालू है, कंचनजंगा, एवरेस्ट, अन्नपूर्णा है, नामचा बारवा है, ठीक है, ये सारी की सारी जो है इस महान हिमालय में आती है। नेक्स्ट है मध्य हिमालय, महान हिमालय के दक्षिण में स्थित है, ठीक है। मैं नॉर्थ से साउथ की तरफ चल रहा हूँ, तो ये जो है आपकी कहाँ पे है ये मध्य हिमालय, जो ग्रेटर हिमालय है उसके साउथ में। महान हिमालय और मध्य हिमालय के बीच दो बड़ी खुली घाटियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर में इसे पीर पंजाल, हिमाचल प्रदेश में धौलाधार और नेपाल में जो है महाभारत श्रेणी के रूप में जाना जाता है इसे। नेक्स्ट है शिवालिक यानी कि बाह्य हिमालय या उप हिमालय भी इसको बोलते हैं। यहाँ सबसे नई और कम ऊंची चोटी जो है हमको देखने को मिलती है। और यहाँ पर क्या है कि शिवालिक और मध्य हिमालय के बीच में दून घाटियाँ पाई जाती हैं, ठीक है। जैसे पटली दून है जो है, देहरादून है, ये सारी की सारी जो है ये शिवालिक श्रेणी में जो है हमको देखने को मिलती हैं। अगला देखते हैं इसमें थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन जो है, इसमें ग्राम पंचायत की चुनाव प्रक्रिया के बारे में पूछा था। तो जो पंचायती राज व्यवस्था है उसमें ग्राम, तहसील, तालुका और जिले ये सारे के सारे उसमें आते हैं। वहीं अब अगर मैं संवैधानिक प्रावधान की बात करूं तो जो भारतीय संविधान के जो अनुच्छेद दिए हुए हैं उसमें अनुच्छेद 40 यानी अनुच्छेद 40 में पंचायतों के गठन के बारे में जो है बताया गया है, ठीक है। ये डीपीएसपी यानी कि directive principles of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में जो अनुच्छेद 40 है उसमें जो है पंचायतों के गठन के बारे में बताया गया है। वही अगर मैं बात करूँ संविधान की सातवीं अनुसूची, राज्य सूची की प्रविष्टि पाँच में ग्राम पंचायत को शामिल किया गया है। जो ग्राम पंचायत वाली बात थी वो seventy third constitutional amendment act nineteen ninety three उससे जो है ये ऐड हुआ था संविधान में। अगला इसमें पंचायती राज की ओ, ग्राम पंचायत की जो संरचना है उसके बारे में, तो ग्राम पंचायत की संरचना में जो निर्वाचित मुखिया होता है, उप मुखिया है, ठीक है, प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र के निर्वाचित सदस्य, वार्ड सदस्य, ये सभी के सभी जो है इसमें क्या होते हैं, सम्मिलित होते हैं संयुक्त रूप से। अगला इसमें शपथ ग्रहण प्रतिज्ञा लेना, तो निर्वाचन में जो विजयी होता है उसके उपरांत जो मुखिया, उप मुखिया और जो भी वार्ड सदस्य हैं ये क्या करते हैं जो है शपथ ग्रहण और प्रतिज्ञा लेते हैं, और उनका यह करना जो है संविधान के तहत अनिवार्य है। जो ग्राम पंचायत की अवधि है वो अपनी बैठक की तिथि से जो है अगले पाँच वर्षों तक जो है ये अवधि मानी जाती है, ठीक है। तो अब आते हैं अपने उत्तर संख्या चालीस पर। इसमें पूछा था कि सड़क पर यातायात के साधनों की अधिकता के कारण क्या हैं। तो सड़क पर यातायात के साधनों की अधिकता के कारण इसमें जो पहला है वो मैं बता, हम कह सकते हैं कि जो पॉपुलेशन है उसका लगातार ग्रो करना, ठीक है, ग्रोथ इन पॉपुलेशन यानी जनसंख्या का लगातार बढ़ना, ये उनमें से रीज़न हो सकता है। दूसरा है कि लोगों द्वारा सार्वजनिक वाहनों का प्रयोग ना करना, जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसको लोग यूज़ ना करके अपने प्राइवेट व्हीकल्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यातायात के साधनों की अधिकता का वो भी एक मेन कारण है। दूसरा है कि लोगों की आय में बढ़ोतरी, लोगों की जितनी आय होगी उनके पास जो है क्रय शक्ति उतनी ही ज़्यादा होगी, ठीक है, परचेजिंग पावर जिसको बोलते हैं। और जब परचेजिंग पावर ज़्यादा होगी तो लोग जो है साधनों को, वाहनों को, जो प्राइवेट निजी वाहन है उनको वो खरीदेंगे, ठीक है। तो इससे जो क्या होगा कि यातायात में जो है बाधाएं उत्पन्न होंगी। अगला इसमें है प्रदर्शन प्रभाव यानी कि डेमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट। जैसा कि अगर मैं भारतीय अर्थव्यवस्था की बात करूँ तो जो प्रदर्शन प्रभाव है इसका काफ़ी प्रभाव जो है भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ा है, जिसके कारण कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं से ग्रो होने में जो है एक हर्डल है भारतीय अर्थव्यवस्था को बढ़ने बढ़, बढ़, बढ़ने देने के लिए जो है एक तरीके से हर्डल क्या है, ये प्रदर्शन प्रभाव, ठीक है। कि नेक्स्ट इसमें देखते हैं जो है जो है वो है सरकार का लचीला लचीला यातायात नियम। तो न कहीं कहीं ना कहीं से जो यातायात के जो नियम हैं उनका लचीला होना यानी कि एक तरीके से रिजिड ना होना, कंक्रीट ना होना भी सड़क पर यातायात के साधनों की अधिकता के कारण है। तो इस तरीके से हमने एक से लेकर के पांच भागों में सामाजिक अध्ययन प्रश्न पत्र के उत्तर के बारे में यानी क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के चालीस तक के उत्तर के बारे में हमने जाना। Thanks for watching this video.